Class 10th की एक्सरसाइज 1 की Theorem1.3 है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है let p be a prime number, if p divides a square then p divides a where a is a positive integer. Let कर लेंगे हम कोई p हमारा प्राइम नंबर है और p जो है वो a square को डिवाइड करता है। अगर p a square को डिवाइड करता है तो p जो है वो a को भी डिवाइड करेगा और a जो है वो हमारा कोई पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। ठीक है, तो प्रूव करेंगे सबसे पहले इस थ्योरम का, उसके बाद देखेंगे इसका एक एग्जाम्पल। लेट कर लेंगे a हमारा कोई प्राइम नंबर है और उसके फैक्टर्स हैं p1, p2 और pn। ठीक है, तो a square करेंगे हम, a का स्क्वायर क्या होता है, a multiply में a। ठीक है, अगर a का स्क्वायर a multiply में हो-, a होता है तो इसके फैक्टर्स क्या होंगे, इस a के फैक्टर्स क्या होंगे, p1 comma p2 pn। ठीक है, मल्टीप्लाई का साइन है ये, तो मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे। और सेकंड जो a है, ये वाला जो a है, इसके प्राइम फैक्टर्स क्या होंगे, मल्टीप्लाई के बाद इस वाले a के प्राइम फैक्टर्स लिखेंगे, तो ये होंगे p1 p2 pn। ठीक है, a को a से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा a square और ये प्राइम फैक्टर्स आएंगे हमारे सेम एज it is, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं p1 का स्क्वायर, p2 का, p2 का स्क्वायर और pn का स्क्वायर, जहां पर n जो है हमारा नेचुरल नंबर है और ये सभी इसके प्राइम फैक्टर्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि जो p prime number है p, वो a square को डिवाइड कर सकता है। ठीक है, p1 जो है वो a square को डिवाइड कर सकता है, मतलब कोई भी किसी का प्राइम फैक्टर होता है तो वो मेन नंबर जिसका प्राइम फैक्टर होता है वो इसके इजीली डिवाइड कर सकता है। अगर p1 a square को डिवाइड कर सकता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि p1 जो है वो a को भी डिवाइड कर सकता है। यही हमें प्रूव करना था कि कोई प्राइम नंबर जो है वो a square को डिवाइड करे तो वो a को भी डिवाइड कर सकता है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं और अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा आपको। एग्जाम्पल ले लेंगे हम, कोई किसी नंबर का स्क्वायर ले लेते हैं, जैसे 9 का स्क्वायर ले लेते हैं 81, 9 का स्क्वायर होता है 81, 81 के फैक्टर्स क्या होते हैं, 3 मल्टीप्लाई में 3 मल्टीप्लाई में 3 मल्टीप्लाई में 3। ठीक है, ये फैक्टर्स हैं, इसका मतलब क्या है कि 3 जो है वो 81 को डिवाइड कर सकता है। ठीक है, तो अगर 3 81 को डिवाइड कर सकता है तो थ्योरम के अकॉर्डिंग जिसका स्क्वायर है ये 9 का स्क्वायर है 81, तो ये 9 को भी डिवाइड करना चाहिए। तो 9 के फैक्टर्स क्या होते हैं, 3 मल्टीप्लाई में 3। तो यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि 3 जो है वो 9 के स्क्वायर को भी डिवाइड कर सकता है और 3 9 को भी डिवाइड कर सकता है। यही हमारा कॉन्सेप्ट है। अगर कोई p, मान लो 3 हमारा कोई प्राइम नंबर है p, मतलब ये है ही भी प्राइम नंबर, मान लेते हैं ये p है, p 9 square को भी डिवाइड कर सकता है और p जो है वो नाइन को भी डिवाइड कर सकता है। यही इस थ्योरम का कॉन्सेप्ट है। इस थ्योरम का यूज करेंगे हम इससे नेक्स्ट थ्योरम में 1.4 में रूट टू को इरेशनल प्रूव करने के लिए, और बहुत सारे एक्सरसाइज 1.3 में हर जगह पर इस।